धान घास के परिवार से संबंधित है और यह बाढ़ की स्थिति में उगाया जाता है। गेहूँ के बगल में धान उत्पादन और खपत के मामले में सबसे महत्वपूर्ण अनाज की फसल है। चावल भारत में 50 प्रतिशत से अधिक आबादी के लिए प्रधान भोजन है। धान की खेती भारतीय कृषि और पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु और कर्नाटक जैसे राज्यों का अभिन्न अंग रही है। धान की खेती में बड़े पैमाने पर शामिल है। हालाँकि, इसने कीट कीटों के कारण चुनौतियों का सामना किया है, जिसके परिणामस्वरूप उपज में कमी आई है। ये ब्लॉग आपको धान की फसल, लक्षणों और नियंत्रण उपाय पर हमला करने वाले प्रमुख कीड़ों को समझने में मदद करेगा। धान थ्रिप्स, नर्सरी और मुख्य क्षेत्र दोनों के दौरान धान में थ्रिप्स एक बड़ी समस्या है। कीट चूसने के परिणामस्वरूप कीट चूसना गंभीर घटनाओं के तहत पैनिकल भरने में बाधा हो सकती है। सिफारिश किए हुए उत्पाद, कार्बनिक स्ट्राइक प्लस, रासायनिक एक्ट्रा, रीजेंट, मल्टीप्लेक्स नगमिडा, ग्रीन लीफ हॉपर। विशेष रूप से वानस्पतिक और प्रजनन चरण के दौरान हरे रंग की पत्ती हॉपर द्वारा धान की फसल गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त हो जाती है। कीड़े चूसने वाले पत्तों की सैप का कारण पत्ती नीचे की ओर टिप से चिल्लाना शुरू कर देती है। स्टंटेड पौधे, मुख्य क्षेत्र में पत्तियों के पत्तों का एक पैच और बीमार से भरे पेनिकल सभी को देखा जा सकता है। ग्रीन लीफ हॉपर चावल टुंगो वायरस के संचरण के लिए वेक्टर है। पुनर्निर्मित उत्पाद, जैविक बायो हड़ताल, J A W A DuPont शतरंज, लांस गोल्ड, एप्लाइड धनुका। भूरे रंग का पौधा, ब्राउन प्लांट हॉपर धान का एक गंभीर कीट है। कीट सटेम ठिकानों पर द्रव्यमान में पाए जाते हैं। परिपक्व पत्तियों को सुखाने, आवास और ब्राउनिंग को आमतौर पर हॉपर बन लक्षणों के रूप में संदर्भित क्षेत्र में पैच में देखा जा सकता है। यदि अनियंत्रित छोड़ दिया जाता है तो पौधे सूखते हैं, विल्ट करते हैं और अंततः मर जाते हैं। बीपीएच धान घास स्टंट वायरस के लिए एक वेक्टर के रूप में कार्य करता है। पुनर्निर्मित उत्पाद, जैविक बायो हड़ताल, शतरंज सिंजेंटा टोकन इडोफिल लागू धनुका Lance Gold UPL Regent Syngenta. धान सटेम बोरर, धान सटेम बोरर कीट लावा ने सटेम हिस्से में एक छेद बोर किया, जिससे पूरे शूटिंग सूख गई। जैसे कि कीट क्षति प्रगति, पैनिकल भरना आंशिक या शून्य होगा, जिसके परिणामस्वरूप सफेद पैनिकल्स को अक्सर मृत हृदय के लक्षणों के रूप में संदर्भित किया जाता है। पौधे के ऊपरी हिस्से को बस इसे खींचकर अलग किया जा सकता है। सिफारिश किए हुए उत्पाद, अंशुल क्लोसिप, मल्टीप्लेक्स नगस पर दस, बायोलेसेंटा। धान हिस्पा। धान में हिस्पा पत्ती के अनियमित स्क्रैपिंग द्वारा फीड करता है, जिसके परिणामस्वरूप पत्ती की लताओं के समानांतर पत्ती की ऊपरी सतह पर सफेद रंग के निशान होते हैं।
स्क्रैपिंग ने क्लोरोफिल सामग्री को कम कर दिया, जिसने प्रकाश संश्लेषण और उपज के लिए उपलब्ध क्षेत्र को कम कर दिया। अनुशंसित उत्पाद एडामा लामडेक्स सुपर मल्टीप्लेक्स बॉर्डर 50 ट्राइसिल। Ear head bug. Ear head bug एक प्रमुख कीट नहीं है जैसा कि पहले उल्लेख किया गया है। ये वायरल होता है जब पेनिकल धान के दूधिया चरण में होता है। कान का सिर बग ऊतक को पंचर करके अनाज के सैप पर फ़ीड करता है, जिससे काले डॉट्स और बेईमानी की गंध होती है, जो अंततः चाफी के बीज की ओर ले जाती है। पौधे और पेनिकल पर कीट लोकोमोशन देखा जा सकता है। सिफारिश किए हुए उत्पाद नागपिरिपोस, लांस गोल्ड, कॉन्फिडोर, उल्ला।